देख लीजिए पूर्णांक यानी फुल मार्क्स जो है ना आप लोगों को 50 नंबर का रहता है। टाइम देता है एक घंटा तीस मिनट का। इसमें से आप लोगों को 30 ऑब्जेक्टिव रहता है, 30 में से 25 का जवाब देना होता है, ठीक है। चलिए तो शुरू हो जाइए सभी बच्चे। देखते हैं हम लोग टोटल क्वेश्चन कितना है, एक से तीस तक हम लोगों को 25 का ही जवाब देना है। हालांकि हम लोग टोटल 30 का ही सॉल्यूशन करने वाले हैं आज की क्लास में। उसके अलावा सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं, फिर सब्जेक्टिव के क्वेश्चन को देख ले देख लेंगे। सबसे पहला सवाल आपके पास है, गालिब की इब्तदाई तालीम किसकी निगरानी में हुई? इब्तदाई का मतलब होता है शुरुआती तालीम, ठीक है, शुरुआती एजुकेशन, शुरुआती शिक्षा जो है ना किसके निगरानी में इनकी तालीम हुई। तो ऑप्शन आपके पास दे रखा है मौलवी मुकर्रम, मौलवी मुअज्जम, मौलवी मोइन, उसके बाद मौलवी मौलवी मोइन है यहाँ पे, ठीक है। तो फाइनली आप लोगों का सही आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मौलवी मुअज्जम की निगरानी में जो है ना गालिब की इब्तदाई तालीम हुई थी, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, मौलवी मोइन ऑप्शन सी में है और उसके बाद ऑप्शन नंबर डी है मौलवी मुतीन, ठीक है ना, तो सॉरी मौलवी मतीन है। तो फाइनली हम लोगों का आंसर सही मिल गया ऑप्शन नंबर बी यानी मौलवी मुअज्जम। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल आपके पास सवाल नंबर दो, ध्यान से देखेंगे। गालिब ने समरे नौरस किसको कहा है? तो गालिब के जो खतूत हैं, तीन खतूत हैं हमारे निसाब में, तीन के नाम पर जो है खतूत लिखे हैं, तो वो है आपका अलाउद्दीन खां अलाई, ठीक है। अलाउद्दीन खां अलाई को जो है ना समरे गालिब ने जो है ना समरे नौरस किसको कहा है? तो अलाउद्दीन खां अलाई को कहा है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल तीन नंबर पे ध्यान से देखना सभी बच्चे। सवाल नंबर तीन है, दर्ज ज़ैल में कौन सी तसनीफ तारीख छत्तारी की है? देख लीजिए आप लोग तारीख छत्तारी किस तरह से लिखा हुआ है। सब्जेक्टिव में आप लोगों को एक लिखना होगा, इसलिए यहाँ पे तारीख छत्तारी आप लोग देख लीजिए। सवाल नंबर तीन को ध्यान से गौर कर लीजिए, सब्जेक्टिव में आप लोगों को लिख लेना है तारीख छत्तारी, ठीक है। कहीं कहीं पे आएगा, अभी सब्जेक्टिव का क्वेश्चन आएगा फिर बताएंगे आप लोगों को। अगला सवाल आता है सवाल नंबर फोर, ध्यान से देखेंगे। सवाल नंबर फोर है, कितने शहजादे शहरे बदर किए गए थे, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी पांच शहजादे जो है ना शहरे बदर किए गए थे, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम लोगों को लग रहा है तीन नंबर क्वेश्चन का शायद आप लोगों को जवाब नहीं दिए। दरअसल में कौन सी तसनीफ तारीख छत्तारी की है? तो ये आपका हो जाएगा बाग का दरवाजा, और बाग का दरवाजा में ही ये शहजादे का बयान किया गया है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल आपके पास सवाल नंबर फोर, कितने शहजादे हो गया? ये आपका पांच शहजादे, ऑप्शन सी सही था। पांच नंबर क्वेश्चन आपके पास, छोटे शहजादे का क्या नाम था? तो छोटे शहजादे का कुल शहजादा जो है ना छह था, ठीक है। छह में सबसे छोटे शहजादे का नाम था गुलरेज, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर छह है आपके पास, अहमद जमाल पाशा की वफात कहाँ हुई? ये जो है ना हम लोगों का क्लास ट्वेल्थ में भी मैच होता है और फिर क्लास इलेवेंथ में भी आप लोग पहले देख रहे हैं। तो देखिए अहमद जमाल पाशा की वफात कहाँ हुई है? ऑप्शन है सीवान, पटना, मुजफ्फरपुर और पूर्णिया। तो फाइनली इसका सही आंसर क्या होगा, फटाफट से आप तमाम लोग बताएंगे इसका परफेक्ट आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी पटना हो जाएगा। जितने बच्चे पटना दे रहे हैं बिल्कुल परफेक्ट होगा। ध्यान रहे सीवान में इसका अहमद जमाल पाशा का जो है ना ससुराल था। हालांकि इनकी जो है ना तदफीन जो अमल में आई है उन्नीस सौ सतासी ईस्वी में सीवान के तलहट तलहट्टा में, ठीक है। तो सीवान में जो है ना इसकी तदफीन अमल में आई क्योंकि ससुराल से ससुराल में ही रहते थे वो अहमद जमाल पाशा, लेकिन इनकी वफात जो है ना पटना में हुई थी। एक दिन पहले पटना में वफात हुई थी, फिर एक दिन जस्ट बाद सीवान में इसका तदफीन अमल में आया था, यानी जनाजे की नमाज वगैरह आखिरी रस्म रिवाज जो है इसका सीवान में पूरा किया गया था। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल सात नंबर पे, शामिल निसाब कलीमुद्दीन अहमद का ताल्लुक किस नस्र आ, किस नसरी सिन्फ से है? फटाफट आप लोग ऑप्शन देखना, खुद नविश, उसके बाद सफरनामा, मकतूब निगारी, उसके बाद खाका। क्या होगा इसका सही आंसर? तो शामिल निसाब कलीमुद्दीन अहमद का ताल्लुक जो है ना किस नसरी सिन्फ से है, ये है आपका खाका, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल आपके पास सवाल नंबर आठ है, उर्दू तनकीद क्या है? उर्दू तनकीद पर एक नजर किसकी तख्लीक है, यानी इनके मुसन्निफ का नाम क्या है, आपसे ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपके पास Kalimuddin Ahmad, option number D है Aal Ahmad Sarwar, option number C है अल्ताफ हुसैन हाली और ऑप्शन नंबर डी है अल्लामा शिबली नोमानी। तो उर्दू तनकीद पर एक नजर किसकी तख्लीक है, इनके मुसन्निफ का नाम है Kalimuddin Ahmad, option number A बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग सवाल नंबर नाइन की तरफ। सवाल नंबर नाइन है, दर्ज ज़ैल में कौन लफ्ज जो है ना मुज़क्कर है, आपसे पूछा ऑप्शन दिया गया है उम्मीद, उसके बाद दीवार, याद और फिर आपका इंसाफ। तो आप लोग बताएंगे क्या होगा इसका सही आंसर, जल्दी जल्दी बताने की कोशिश करेंगे। तो सही आंसर आपका हो जाएगा इंसाफ। देखिए हम लोग इस तरह से जुमला में इस्तेमाल करते हैं और मुअन्नस का जो है ना जाहिर होता है, जैसे हमें जो है ना में, आ, सही इंसाफ मिलना चाहिए, उसके साथ जो है बहुत बुरा इंसाफ हुआ, तो इस तरह से हम लोग मुज़क्कर के सेंस में इंसाफ लफ्ज का इस्तेमाल करते हैं। बाकी के तीनों जो है ना ये आपका मुअन्नस हो जाएगा, ठीक है। दीवार, याद, उम्मीद, ये सब के सब मुअन्नस है। अगला सवाल दस नंबर पे, अल्लामा इकबाल की पैदाइश कब हुई? अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ पचास, पचहत्तर और अठारह सौ सतहत्तर। तो अल्लामा इकबाल की पैदाइश हुई है अठारह सौ सतहत्तर ईस्वी में, आप लोग जहन में बैठा लीजिए, ऑप्शन नंबर डी जितने बच्चे दे रहे हैं अठारह सौ सतहत्तर बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल आपके पास ध्यान से देखना, सवाल नंबर ग्यारह है, इकबाल के आबा व अजदाद कहाँ के रहने वाले थे? ऑप्शन है गुजरात, कश्मीर और बंगाल, उनके अलावा पंजाब। सभी बच्चे बताएंगे तेजी के साथ क्या होगा इसका सही आंसर। इकबाल के आबा व अजदाद कहाँ के रहने वाले थे? तो इकबाल के आबा व अजदाद जो है ना ये आपका हो जाएगा कश्मीर। क्या हो जाएगा? कश्मीर के रहने वाले थे। यानी आबा व अजदाद किसको कहते हैं? दादा परदादा। इसके कहाँ के रहने वाले थे? कश्मीर के रहने वाले थे।
फिर कश्मीर से हिजरत करके लोग पाकिस्तान चले गए थे, ठीक है, फिर पाकिस्तान में रहने लगे। तो फाइनली इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल परफेक्ट होगा। और पाकिस्तान में ही इकबाल की वफात हुई है। अगला सवाल 12 नंबर पे ध्यान से देखना, शामिल निसाब नज्म फूल के लिखने वाले शायर का नाम क्या है? देखिए नज्म का नाम है फूल, आपसे पूछा जा रहा है इस नज्म के राइटर मुसन्निफ का नाम क्या है, आप लोगों को बतानी है। ख्वाजा अल्ताफ हुसैन हाली, मोहम्मद हुसैन आजाद, उसके बाद अल्लामा शिबली नुमानी, अल्लामा इकबाल। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। फूल के मुसन्निफ का नाम है अल्लामा इकबाल। अगला सवाल 13 नंबर पे, गुल, आ, गुल के क्या मानी है? लफ्ज गुल के जो है ना ये क्या मानी होती है? तो गुल का मानी फूल होता है, खार का मानी कांटा होता है। अगर आपसे पूछ दे गुल का ऑपोजिट अजदाद यानी विलोम शब्द क्या होगा, तो आप लोग बताएंगे खार, क्योंकि खार का मानी कांटा, गुल का मतलब, गुल का मतलब फूल होता है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला सवाल 14 नंबर पे, मोमिन का पूरा नाम क्या है? मोमिन खान मोमिन, उसके बाद आ, मोमिन खान मोमिन, उसके बाद आप लोग देखिए मुस्तकीम खान मोमिन, थोड़ा सा यहाँ पे दिख नहीं रहा, ठीक है, मुस्तकीम है, हाँ मुस्तकीम खान मोमिन, उसके बाद आ, मुकीम खान मोमिन, और ऑप्शन नंबर बी में था मोइन खान मोमिन था, ठीक है ना। यहाँ पे थोड़ा सा जूम करने के बाद थोड़ा अच्छे से दिखता नहीं है। फाइनली इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोमिन खान मोमिन। अगला सवाल आपके पास 15 नंबर पे है, मोमिन किस आ, मोमिन जो है ना किस खेल से ताल्लुक रखते थे? ऑप्शन है फुटबॉल, उसके बाद शतरंज, उसके बाद कबड्डी, और फिर आ, क्या है ये पंगबाजी, क्या है ऑप्शन नंबर डी में, हाँ पतंगबाजी। तो फाइनली आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी शतरंज। ऑप्शन नंबर बी वाले जितने भी बच्चे हैं बिल्कुल परफेक्ट है। अगला सवाल आपके पास 15 नंबर पे, सॉरी 16 नंबर पे, इल, आ, इल्म तलब और इल्म नुजूम है। आप लोग यहाँ पे साफ साफ नहीं दिख रहा होगा, लेकिन थोड़ा सा कष्ट करेंगे, मैं बता दे रहा हूं आप लोगों को इल्म तलब और इल्म नुजूम से किस उर्दू शायर का ताल्लुक रहा, ठीक है। देखिए इल्म नुजूम किसे कहते हैं, यानी मान लीजिए आपका हाथ को देख करके ही बता देना आपके बारे में, ये एक तरह का क्या होता है, इल्म नुजूम कहते हैं उसको। तो इल्म नुजूम का ताल्लुक किस शायर से था, तो वो आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन आपके पास मोहम्मद तकी मीर, उसके बाद ख्वाजा हैदर अली आतिश, उसके बाद मोमिन खां मोमिन और शाद अजीम आबादी। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मोमिन खां मोमिन। अगला सवाल आपके पास 17 नंबर पे क्या है, ध्यान से देखना, अफसाना रोशनी के अफसाना निगार का नाम क्या है? देखिएगा गजल ऑप्शन नंबर ए में है गजाल, गजाल ज़ेगम, उसके बाद ऑप्शन नंबर बी में है Syed Mohammad Mohsin, option number C में है तारिक छत्तारी, ऑप्शन नंबर डी में है प्रेमचंद। तो परफेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, प्रेमचंद बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल 18 नंबर पे ध्यान से देखना, शामिल निसाब अनारकली क्या है? ऑप्शन है खाका, नावेल और ड्रामा, उनके बाद अलावा मजमून। तो सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी यानी ड्रामा हो जाएगा। अनारकली जो है ना ये एक ड्रामा की सिन्फ में आता है। अगला सवाल 19 नंबर पे ध्यान से देखना, खाका क्या है ऑप्शन क्वेश्चन, खाका कलीम अहमद, कलीमुद्दीन अहमद के खाका निगार कौन है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? फरहतुल्लाह बेग भी नहीं है और डिप्टी नज़ीर अहमद भी नहीं है, अशफाकुल्लाह खान भी नहीं है, तो है कौन? तो अहमद जमाल पाशा है जो कि ऑप्शन में नहीं है, इसलिए आपको ऑप्शन नंबर डी जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अगला सवाल 20 नंबर पे, लफ्ज माही के क्या मानी है? तो लफ्ज माही किसी का अगर नाम है माही तो सुन लीजिए आप लोग, आपका मानी जो है ना मछली होता है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट होगा। लफ्ज माही का मानी क्या होता है? मछली। अगला सवाल 21 नंबर पे, ज़ैल में कौन सा जुमला दुरुस्त है यानी सही है? हम जा रहा हूं, तो फाइनली सही आंसर पे मारते हैं हम लोग, मैं जा रहा हूं, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल 22 नंबर पे ध्यान से देखना, खुदा की तारीफ जिस शेरी तख्लीक में की जाए उसे क्या कहते हैं? तो खुदा की तारीफ जिस शेरी तख्लीक में की जाती है उसको हम लोग जो है ना हमद कहते हैं। अल्लाह ताला की तारीफ, सॉरी अल्लाह ताला की तारीफ वो हमद सना जिसमें की जाती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग हमद कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल 23 नंबर पे, मजहर इमाम के वालिद का नाम क्या था? तो मजहर इमाम के वालिद का नाम था अमीर अली। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल 24 नंबर पे है, गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर का तखल्लुस हो क्या कहलाएगा? तो गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं वो आपका मख्ता हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मख्ता। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल है आपके पास 25 नंबर पे, ध्यान से देखना, आगाज की जिद क्या होगी? तो आगाज की जिद ऑपोजिट क्या हो जाएगा? अंजाम। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल आपके पास ध्यान से देखना 26 नंबर पे क्या है क्वेश्चन कि तशबीब किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है? तो तशबीब जो है ना आपका कसीदा का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कसीदा में जो है ना जिसमें मदह या हुजू की जाती है उसको हम लोग कसीदा कहते हैं। मदह का मतलब तारीफ होता है, हुजू का मतलब बुराई होता है। ठीक है, जिस नज्म में बुराई या तारीफ दोनों चीज बयान की जाए उसको हम लोग कसीदा कहते हैं। कसीदा का ही एक जुज, एक पार्ट है तशबीब, और तशबीब से ही जो है ना गजल की एक किस्म निकलती है, और गजल का मानी होता है औरतों से बातें करना। अगला सवाल है 27 नंबर पे ध्यान से देखना, दर्ज ज़ैल में कौन सा नाम उर्फ कहलाएगा? तो उर्फ वैसा नाम को कहते हैं जो असल नाम के अलावा किसी और नाम से प्रचलित हो जाए, फेमस हो जाए, वैसे नाम को हम लोग उर्फी नाम कहते हैं, उर्फ कहते हैं। ठीक है, तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? देखिए भारत रत्न ये तो आपका खिताब हो जाएगा, गालिब ये तखल्लुस करते थे, और बुलबुले हिंद ये आपका लक़ब हो जाएगा। तो फाइनली आंसर क्या होगा सही? तो लड्डू, ऑप्शन नंबर डी, यानी कोई अदर नाम से ये फेमस हो गया, प्रचलित हो गया, वैसे नाम ये आपका क्या हो गया? उर्फी नाम। 28 नंबर सवाल आपके पास, कफगीर कौन सा इसमें है? इसमें ज़र्फ, इसमें आला, इसमें कुन्नियत और इसमें मुसग्गर। तो सही आंसर आपका होगा इसमें आला। ध्यान रहे कफगीर एक जो है ना हथियार, जिससे किसी हथियार का इल्म हो उसको हम लोग क्या कहते हैं? इसमें आला कहते हैं। इसलिए कफगीर जो है ना एक हथियार है, इसलिए आपका इसमें आला हो जाएगा। ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल परफेक्ट।
अगला सवाल है उनतीस नंबर क्वेश्चन, ध्यान से देखना। दर्ज ज़ैल में नून ज़ाहिर की पहचान कीजिए। नून ज़ाहिर वैसे नून को कहेंगे जो कि ज़ाहिरन तौर पर दिखा जाए और पढ़ा भी जाए, ठीक है, उसको हम लोग नून ज़ाहिर कहेंगे। जैसे आप लोग पलंग या नून गुन्ना की आवाज निकल रही है, जंग नून गुन्ना की आवाज निकल रही, जहां नून गुन्ना की आवाज निकल रही है, लेकिन हम लोग यहाँ पे साफ साफ लफ्ज से बोलते हैं आन, ठीक है, आन, नून की आवाज निकल रही है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल आपके पास तीस नंबर पे ध्यान से देखना, शे लतीफ के मजमून निगार कौन है? तो आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका Syed Hamid. Option number D पे कितने बच्चे गए हैं, बिल्कुल परफेक्ट होगा। तो हम लोगों ने एक से लेकर तीस तक के सभी सवालों का बिल्कुल दुरुस्त जवाब आप लोगों को दिया है, एक भी क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं दिए हैं। आप लोगों को जानकर बेहद खुशी होगी, हमारे इसी चैनल पे जो है ना आप लोगों की class 11th की उर्दू की तैयारी शुरू कर दी गई है। अगर आप लोगों का सपोर्ट, प्यार एंड सपोर्ट मिल रहा है ज्यादा से ज्यादा, तो आप लोगों को जो है ना कंप्लीट, अ, जो है सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। अगर देखते हैं इसी वीडियो से आप लोगों का एक आइडिया लग जाएगा, और अगर आप लोगों का कमेंट आने लगा कि जी सर बिल्कुल कंटिन्यू क्लास होनी चाहिए 11th की, तो फिर कंटिन्यू करेंगे। या फिर जिन बच्चों को डायरेक्ट ट्वेल्थ की उर्दू पढ़ना हो तो ट्वेल्थ की उर्दू स्पेशली ये चैनल ट्वेल्थ के लिए ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग और ध्यान से देखेंगे सभी बच्चे। देखिएगा, अ, सेक्शन बी की तरफ आते हैं हम लोग और सब्जेक्टिव के क्वेश्चन जहां तक हम लोगों से सॉल्व हो रहा है उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। हम लोगों के पास दरअसल सवाल में से आप लोगों को पांच का ही जवाब देना है, टोटल जो है ना पांच का जवाब देना है, दस है, दस में से पांच इजी है, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिएगा इकबाल की वफात कब और कहाँ हुई है, तो इकबाल की वफात कब और कहाँ हुई थी? 1877 ईस्वी में जो है ना इकबाल की वफात हुई है। 1800 याद रखेंगे, 1877 ईस्वी में इकबाल की वफात हुई है और कहाँ हुई है ये आपको बताना है। तो जल्दी जल्दी किसी बच्चे को अगर आता है तो बता सकते हैं, या ध्यान रखें पेशावर में इनकी जो है ना वफात हुई है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला सवाल आपके पास, उर्दू के दो हम, आ, अहम जो है ना नक्कादों के नाम लिखिए। तो हम लोग एक तो लिख लेंगे वजीर आगा, ठीक है, किस तरह से लिखेंगे वजीर आगा, वन मिनट, हाँ वजीर आगा, वजीर आगा आप लोग इस तरह से लिख लेंगे। उसके बाद आप लोगों को एक लिखना है मजहर इमाम, ठीक है, मजहर इमाम, ये दोनों नाम आप लोग लिख लीजिएगा, नंबर मिल जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन है अहमद जमाल पाशा ने लखनऊ में किस माहनामा का उजरा किया, इसको छोड़ते हैं, ए, इसको भी छोड़ देते हैं। गालिब, गालिब का सने विलादत क्या है, तो आप लोग याद रखिएगा आगरा, गालिब की जो है ना पैदाइश हुई है आगरा में, कब? सत्रह सौ सत्तानबे में, सत्रह सौ सत्तानबे आप लोग लिख लीजिएगा, नंबर मिल जाएगा, ठीक है। गालिब की पैदाइश जो है आगरा में सत्रह सौ सत्तानबे ईस्वी में इनकी विलादत हुई है, यानी पैदाइश हुई है। फिर हम लोग देखेंगे कि गालिब का सन विलादत, हाँ ये तो हो गया शामिल निसाब, अफसाना बाग का दरवाजा के दो किरदारों के नाम लिखिए, इसको छोड़ते हैं। गलो, गुलूब, सॉरी हाँ, गुलूब अफसाना किसने लिखा? गुलूब अफसाना जो है किसने लिखा? तो आप लोग जवाब क्या देंगे? मैं जो आप लोगों को बताया ऊपर में तीन नंबर क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, तारिक छत्तारी ने लिखा। किसने लिखा? तारिक छत्तारी ने। अब देखिए जमीर की तारीफ मां मिसाल कीजिए, तो हम लोग क्या लिखेंगे कि जमीर किसे कहते हैं? इसम के बदले में जिस इसम का इस्तेमाल करते हैं उसको हम लोग उर्दू कवायद में ज़मीर कहते हैं। क्या कहते हैं? ज़मीर कहते हैं। अब इसमें समझते हैं और ज़मीर समझते हैं। इसमें किसे कहते हैं, ज़मीर किसे कहते हैं? इसमें जो है ना नाउन को हम लोग इसमें कहते हैं, उसी को हम लोग हिंदी में संज्ञा कहते हैं। आप लोग पढ़े हैं, प्रोनाउन भी पढ़े हैं, सर्वनाम भी पढ़े हैं, ठीक है। सर्वनाम को हम लोग ज़मीर कहते हैं और आ, सर्वनाम को ही इंग्लिश में हम लोग प्रोनाउन कहते हैं। तो वही चीज़ है कि हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि इसमें के बदले में या फिर पढ़ते आ रहे हैं हम लोग संज्ञा के बदले में जिस नाम का इस्तेमाल करते हैं उसको हम लोग सर्वनाम कहते हैं। वही सेम सिचुएशन यहाँ भी है, इसमें के बदले में जिसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग क्या कहते हैं? ज़मीर कहते हैं। एग्जाम्पल आप लोगों को किस तरह से जवाब देना है, इस तरह से जवाब देना है कि इसमें के बदले में जिस इसम का इस्तेमाल करते हैं, प्रयोग करते हैं, यूज करते हैं, उसको हम लोग ज़मीर कहते हैं। जैसे वह, यह, तुम, आप वगैरह, ये सब आपका ज़मीर की मिसाल हो जाएगा। फिर हम लोग आते हैं, अब आपके पास लक़ब की तारीफ करें। क्या लिखना है आप लोगों को? लक़ब की तारीफ मिसाल के साथ लिखिए। तो वह नाम जो किसी इंसान को जो है ना किसी अच्छे काम के वजह से या फिर किसी बुरे काम के वजह से जो अवाम के जानिब से जो नाम दी जाती है उसको हम लोग लक़ब कहते हैं। क्या कहते हैं उसको हम लोग? लक़ब कहते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर शेर बिहार, बुलबुले हिंद, ये सब आपका लक़ब की मिसाल हो जाएगी। तो ये आप लोगों का टोटल पांच छह क्वेश्चन हम लोग जो है बना दिए दो नंबर वाला। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे और आपके पास मुंदरजा मुंदरजा ज़ैल सवालों में से किसी तीन सवालों का जवाब दीजिए। तो यौम आज़ादी आप लोग सर्च करेंगे यूट्यूब वगैरह कहीं पे भी सर्च करेंगे यौम आज़ादी पंद्रह अगस्त मिल जाएगा, या फिर मेरा पसंदीदा मौसम पे आप लोग अगर लिखना चाहेंगे मजमून तो ये भी मिल जाएगा आप लोगों का। हमारा गांव पे लिखना चाहेंगे तो इस पर भी मिल जाएगा। दरखास्त अगर आप लोग खोजते हैं अपने वालिद को एक खत लिखिए जिसमें उन्हें अपने इम्तिहान की तैयारी के बारे में बताइए, तो ये दरखास्त भी आप लोगों को यूट्यूब वगैरह में मिल जाएगा, ठीक है। या फिर हम भी पढ़ा रखे हैं, आप प्ले लिस्ट जा करके देख सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं, आप लोग सर्च करना है मेरा दरखास्त, तो आप लोगों को लिखना होगा इस तरह से A S Urdu education Urdu दरखास्त, ठीक है, इस तरह से आप लोगों को लिखना पड़ेगा। अब देखिए नज्म फूल या जावेद के नाम का खुलासा अपनी जुबान में, इसको छोड़ते हैं, जमाल पाशा के मजमून इसको भी छोड़ते हैं हम लोग। और फिर मुंदरजा में से किसी पांच के मुतरादिफ लिखिए। तो पांच के मुतरादिफ, मुतरादिफ का मतलब क्या होता है, यानी पर्यायवाची शब्द, यानी उसका जो है कोई दूसरा लफ्ज से भी माना होता है। जैसे हम लोग जो है ना गुल को हम लोग क्या कहेंगे, फूल भी कहेंगे, गुल भी कहेंगे, ठीक है। तो यही है, आप लोग लिख लेंगे, गुल का मुतरादिफ फूल हो जाएगा, तो आफ्ताब का सूरज हो जाएगा। आफ्ताब का मतलब क्या होता है, सूरज होता है। नायाब का मतलब होता है सुनहरा और एक अहम चीज, ठीक है, नायाब उसी को कहेंगे हम लोग। गुलशन का मतलब होता है फुलवारी, इसका मतलब आप लोग बाग भी दे सकते हैं, बागीचा भी दे सकते हैं। उसके बाद आ, क्या है ये, आप एक बार देख लेते हैं हम लोग। आ, पेदर, पेदर है, ठीक है। तो देखिएगा पेदर का मतलब क्या होता है, बाप लिख लेंगे। शब, शब का मतलब होता है रात। सर का, आ, शहर है वो, ठीक है। तो हम लोग सुनते हैं ना कि शहर, शहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाएं खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। तो शहर का मतलब सुबह होता है या फिर फजर का वक्त आप लोग लिख सकते हैं, ठीक। इश्क का क्या हो जाएगा, इश्क मोहब्बत बोलते हैं ना, इश्क मोहब्बत, ठीक है ना। मोहसिन का मतलब मददगार, रहनुमा। और अदल, अदल का मतलब होता है इंसाफ करने वाला, इंसाफ मंद, ठीक है। तो फाइनली हम लोगों का सब्जेक्टिव का भी क्वेश्चन पूरा पूरा सॉल्यूशन हो गया। जहां तक भी आप लोगों को यहाँ पे बता दिए सारा का सारा पूरा आप लोगों का सॉल्यूशन हो जाएगा। आप लोगों को ये क्लास कैसी लगी जरूर आप लोग एक बार प्यारा सा कमेंट करके बता देंगे। बाकी आप लोगों को कंटिन्यू अगर, अ, चाहिए Question Paper वगैरह तो इस चैनल से जुड़े रहिए, आप लोगों को यहाँ से बहुत ज़्यादा बेनिफिट फायदा मिलने वाला है। ठीक है, आज की क्लास को हम लोग यहीं तक एंड करते हैं। मिलते हैं हम लोग एक अगली सेशन में, अगली क्लास में। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, जय हिंद, जय भारत।